हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बैल आइकन पर क्लिक कीजिए नए नए वीडियोज देखने के लिए नमस्कार दोस्तो आप सभी का स्वागत है हमारे यूटूब चैनल यूर हैल्ट डॉक्टर में दोस्तो प्रेगनेंट महिलाओं को भूल कर भी नहीं खानी चाहिए ये चीजे वरना बाद में पस्ताने से कुछ नहीं होगा हर मार के लिए उसके बच्चे की देखभाल और केरिंग बहुत ही जरूरी होती है और इसकी सुरवात प्रेगनेंट महिला के गर्ब से हो जाती है इसलिए हर महिला को ध्यान रखना चाहिए गर्बवती महिला का खान पान बहुत ही एहम होता है क्योंकि इस समय महिला को संतुलित और पोष्टिक भोजन की आविशक्ता होती है और गर्बवती महिला को इस समय ज्यादा कैलोरी की जरूरत होती है लेकिन कई बार खान पान पर ध्यान ना देने से कई तरह के बीमारियां हो जाती हैं जो बाद में बहुत तकलिफ देती हैं और आने वाले बच्चों को भी यह तकलिफ हो सकती है आईए हम आपको बताते हैं कि गर्वबस्ता के दौरान किसी भी तरह की मेडिसिन डॉक्टर से सलहा लेकर ही लें दर्द होने पर या दर्द निवारक दवाईयां ना लें नहीं तो यह बहुत ही नुक्सान पहुंचाती हैं और बच्चे के विकास को भी रोक सकती हैं दूसरी चीज सारे फल खाएं लेकिन फलों में पपीते का सेवन बिलकुल भी न करें पपीते की गर्मी अंदर के गर्व को नुक्सान पहुंचा सकती है कच्चा खाना वायरस और बैक्टिरिया से भरपूर होता है जो बीमारी को घर कर लेता है इसलिए कच्चा खाना बिलकुल भी न खाएं खाने को हमेशा पका कर ही खाएं पांचवी चीज, गर्ववती महिला को किसी भी तरह का नशा और सराब और धुम्पान का सेवन नहीं करना चाहिए कई बार इसके सेवन से महिलाओं में गर्वपात तक हो जाता है छटी चीज, किसी भी तरह के कैफेन या चाय जैसी चीजे ना पिये यह चीजे पेट में गैस बना देती हैं जो कि बच्चे को नुक्सान पहुंचा सकती है यदि आपके घर में भी कोई गर्ववती महिला है तो उनको यह चीजे आप जरूर बताइए हमें उमीद है कि आज का वीडियो आपको काफी पसंद आया होगा यदि यह वीडियो आपको पसंद आया तो इसको अधिक सधिक लाइक और शेर करना ना भूले और इसी प्रकार की वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले धन्यवाद